जाति आखिर क्यों नहीं जाति के आज के एपिसोड में हम चर्चा करेंगे डॉक्टर अंबेडकर के लेख के ऊपर, जो दरअसल लेख ना होकर जाति के विनाश भाषण से लिया गया एक एक्सट्रैक्ट है, मतलब उसमें से उठाकर लिया गया एक अंश है। जाति का विनाश के पाठन के दौरान हम इसको बखूबी कवर कर चुके हैं, तो यहां पर जहां जरूरी होगा, जहां लाजमी होगा, वहीं एक्सप्लेन करूंगी। चलिए मेरे साथ। jay bhim, मैं शालिनी और आप देख रहे हैं ambedkarnama। आज के एपिसोड का टॉपिक है जातिवाद का किला कैसे टूटे, बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। मेरा यह निश्चित मत है कि जब तक आप अपने समाज का ढांचा नहीं बदलते तब तक कोई उन्नति असंभव है। तब तक आप अपने समाज को न आत्मरक्षा के लिए संगठित कर सकते हैं और ना ही प्रहार के लिए। जातियों के आधारशिला पर आप कोई निर्णय नहीं कर सकते, न तो राष्ट्र निर्माण ही कर सकते हैं, न बहुमत ही बना सकते हैं। जातियों के आधार पर यदि आपने कोई ढांचा खड़ा कर भी दिया तो वह चटक कर रह जाएगा और टूटे बिना नहीं बच सकेगा। अतः सर्वप्रमुख समस्या यही सामने आती है कि हिंदू समाज व्यवस्था में सुधार कैसे लाया जाए और जाति प्रथा कैसे मिटे। तो अब तक हमने इस लेखों की श्रृंखला में कई सारे विद्वानों के लेख पढ़े हैं। अधिकतर उनके विचार जो हैं जाति के विनाश भाषण के इर्द गिर्द घूमते हुए ही हमें दिखे हैं। कम से कम मुझे तो ऐसा ही लगता है। इस समस्या पर कुछ लोगों का मत यह है कि जातियों के सुधार की दिशा में पहला ये होना चाहिए कि उपजातियों को समाप्त कर दिया जाए, क्योंकि जातियों की तुलना में उपजातियों के मध्य व्यवहार एवं स्तर की दृष्टि से आपस में अधिक समानता रहती है। मेरे विचार से यह धारणा गलत है। उत्तर भारतीय ब्राह्मणों का सामाजिक स्तर नीचा है। यहाँ के ब्राह्मण ज्यादातर रसोइये तथा पानी पांडे ही हैं, जबकि दक्षिण का ब्राह्मण अधिक सम्मानजनक स्तर रखता है। तो एक बहुत बड़ा भेद जिसे अनजाने में हम लोग देख नहीं पाते हैं, उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं कि अक्सर हमको लगता है कि जो जातियों में उपजातियां होती हैं उनके बीच में जो है वो काफी तालमेल होता है, समानता होती है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। रीजनल वेरिफिकेशन के हिसाब से यदि आप सोचें तो एक गुजराती जो होगा, ब्राह्मण, बनिया, वैश्य, शूद्र, उनके खान पान, रहन सहन, बोली, आचार व्यवहार में ज्यादा समानता होगी बजाय उत्तर भारत के ब्राह्मण, कायस्थ, बनिया या शूद्र के मुकाबले। ऐसा नहीं है। और कंपैरिजन भी बहुत अच्छा डॉक्टर अंबेडकर दे रहे हैं कि दक्षिण के ब्राह्मण जो हैं वो ज्यादा रिस्पेक्टेड हैं बजाय उत्तर भारत के ब्राह्मणों के मुकाबले।
और उनके खान पान, बोलचाल, बात व्यवहार, रहन सहन, कपड़े लत्ते, किसी भी चीज में कोई समानता नहीं है। जबकि एक दक्षिण भारतीय ब्राह्मण और एक दक्षिण भारतीय क्षत्रिय, वैश्य या शूद्र के खान पान में ज्यादा सिमिलैरिटी है, हर चीज में, बात व्यवहार, आचार व्यवहार, बोली तक में। दूसरी ओर जहां उत्तर भारत के वैश्यों तथा कायस्थों का बौद्धिक एवं सामाजिक स्तर दक्षिण भारतीयों भारतीय ब्राह्मणों के समान ही है, वहां भोजन के मामले में दक्षिण भारतीय ब्राह्मणों का उत्तर भारत के कश्मीरी तथा बंगाली ब्राह्मणों से कोई मेल नहीं है, क्योंकि दक्षिण ब्राह्मण शाकाहारी तथा कश्मीरी व बंगाली ब्राह्मण मांसाहारी होते हैं। इस मामले में दक्षिण भारतीय ब्राह्मण गुजराती, मारवाड़ी बनियों तथा जैनियों से अधिक समानता व निकटता रखते हैं। इस प्रकार सम्मिश्रण की संभावना की दृष्टि से उत्तर व दक्षिण के ब्राह्मणों के सम्मिश्रण की अपेक्षा उत्तर के कायस्थों व दक्षिण के अन्य अब्राह्मणों या दक्षिण के द्रविड़ प्रांतों के अब्राह्मणों के सम्मिश्रण कहीं अधिक सुगम व व्यवहारिक है। तो उपजातियों के मुकाबले हम अक्सर ऐसा सोचते हैं कि यदि आ, कोई चमार जाति है, उसमें जितनी भी सब डिविजन्स हैं उन सब का लाइफस्टाइल जो है वो सेम है, जबकि ऐसा कुछ भी नहीं है। यही बात डॉक्टर अंबेडकर भी समझा रहे हैं। ब्राह्मण ब्राह्मण में भी फर्क है। हमें लगता है कि हर ब्राह्मण जो है वो एक समान है, लेकिन ऐसा नहीं है। रीजनल वेरिफिकेशंस उनमें होते हैं और रीजन के हिसाब से उनकी रिस्पेक्ट भी डिसाइड की जाती है। इस प्रकार यदि सम्मिश्रण के अनेक कठिनाइयां हैं, फिर भी यदि सम्मिश्रण हो भी जाए तो भी इसकी क्या गारंटी है कि उपजातियां मिलकर एक हो जाने से कालांतर में जातियां समाप्त ही हो जाएंगी। उपजातियों की समाप्ति के पश्चात ये प्रक्रिया चलने की संभावना नहीं प्रतीत होती। यदि ऐसा होता, अर्थात जातियों तक पहुंचकर ये प्रक्रिया समाप्त हो जाती, तो इसका दुष्परिणाम और भी भयंकर होगा कि जातियां और भी अधिक शक्तिशाली व अनिष्टकारी हो जाएंगी। अतः समस्या का यह समाधान न तो व्यवहारिक ही है और न प्रभावी ही है। ऐसी दशा में ये रास्ता गलत साबित होता है। तो अक्सर कमेंट सेक्शन में भी लोग जो हैं वो इस तरह की बात करते हैं कि जो शूद्र हैं और जो दलित हैं उनमें आपस में रोटी बेटी का व्यवहार होना चाहिए, जबकि डॉक्टर अंबेडकर का मानना है कि यदि ऐसा हुआ तो जातियां और भी ज्यादा रिजिड हो जाएंगी, उन्हें खत्म करना और भी मुश्किल टास्क हो जाएगा।
तो अब आखिर वे और कौन से उपाय बता रहे हैं? जाति प्रथा समाप्त करने का दूसरा उपाय यह बताया जाता है कि इसका आरंभ अंतरजातीय भोज से किया जाए, परंतु मेरे विचार से ये उपाय भी अपर्याप्त होगा, क्योंकि कुछ जातियों में तो पहले ही अंतरजातीय भोज प्रचलित है, परंतु देखने में यही आया है कि भोज जातीयता व जाति भेद की भावना समाप्त करने में सफल नहीं हो सके। अतः मेरे विचार से इसका अचूक इलाज अंतरजातीय विवाह है। तो रोटी बेटी का संबंध जिसे हम कहते हैं, रोटी का संबंध तो बहुतों का बहुतों के साथ है। हो सकता है एक हिंदू ब्राह्मण को एक दलित के घर खाना खाने में कोई आपत्ति ना हो, या एक मुसलमान को एक कायस्थ के घर में खाना खाने में कोई आपत्ति ना हो। तो ये तो हुआ रोटी का संबंध, लेकिन बेटी के संबंध में आपत्ति है और उसे तोड़ने का एकमात्र उपाय यही है कि अपनी जाति के बाहर इंटरकास्ट मैरिजेस की जाएं। जब तक रक्त संबंध नहीं होगा लोगों में आत्मीयता उत्पन्न नहीं होगी, और जब तक आत्मीयता अर्थात परिजन होने के भाव उत्पन्न नहीं होते तब तक जातियों द्वारा उत्पन्न अलगाव का भाव समाप्त नहीं होगा। जिनके साथ जिस घर में हम अपनी बेटी देते हैं वो घर हमें बहुत प्रिय हो जाता है। वही बात डॉक्टर अंबेडकर भी कह रहे हैं। अन्य धर्मों की अपेक्षा हिंदुओं के सामाजिक जीवन में तो अंतर्जातीय विवाह अत्यधिक महत्वपूर्ण प्रभावशाली सिद्ध होंगे, क्योंकि जिस समाज में अन्य संयोजन सूत्र अथवा सहयोग के आधार उपलब्ध होते हैं उनमें विवाह एक साधारण घटना मात्र होते हैं। परंतु जहां समाज अंदर से नारंगी की भांति विभक्त हो, वहीं उसे जोड़ने के लिए नारंगी के छिलके की भांति विवाह बंधन आवश्यक है। अतः अंतरजातीय विवाह ही रोग का सही उपचार है और इलाज इस जाति प्रथा की कुरीति को दूर करने में की क्षमता नहीं रखता। तो सीधे तौर पर वे इस बात को कह रहे हैं कि इंटरकास्ट मैरिज जो है वो काफी हद तक इसमें सफलता मिल सकती है जातियों को तोड़ने में, जबकि जो ऑनर किलिंग की घटनाएं हैं वो किस तरीके से होती हैं, जाति के आधार पर ही तो होती हैं कि इंटरकास्ट मैरिज ना कोई कर ले। अतः अंतरजातीय विवाह ही रोग का सही उपचार है और इलाज इस जाति प्रथा की कुरीति को दूर करने की क्षमता नहीं रखता। मतलब किसी और में वो बात नहीं है जो इस जाति प्रथा को तोड़ सके।
आपके जाति पाति तोड़क मंडल ने सही रास्ता अपनाया है। जातीयता पर सीधा और प्रत्यक्ष प्रहार करके आपने हिंदुओं के रोग का सही निदान किया है और उन्हें अपनी गलती बताकर आपने वास्तव में बड़े साहस का काम किया है। क्योंकि उस समय का जब ये भाषण है, इंटरकास्ट मैरिज बहुत बड़ी बात थी, आज भी ये उतनी ही बड़ी बात है। अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने ऑनर किलिंग्स के बारे में बात करी, आज भी लोग इसे एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं हैं, जिसके लिए आप बधाई के पात्र हैं, क्योंकि सामाजिक क्रूरता की तुलना में राजनीतिक क्रूरता कुछ भी नहीं है। अतः समाज के विरोध का सामना करने में सरकार का विरोध झेलने से कहीं अधिक साहस जुटाना पड़ता है। कहावत भी है ना कि इंसान सारी दुनिया से लड़ सकता है, सारी दुनिया से जीत सकता है, लेकिन अपनों से हार जाता है। बस वही कहावत यहाँ एकदम फिट बैठ रही है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि आपने रोग की नस पकड़ ली है और आपका यह दृष्टिकोण सही है कि जातीयता का रोग तभी समाप्त हो पाएगा जबकि अंतरजातीय भोज व विवाह सामान्य प्रचलन में आएंगे। परंतु देखना यह है कि रोग की नस पकड़ने के बाद भी इसके उपचार के लिए आपने जो नुस्खा तजवीज किया है वह रोग की दृष्टि से कहां तक सही है। आप ये प्रश्न स्वयं से पूछें कि क्या कारण है कि अधिकांश हिंदू सम्मिलित भोज तथा विवाह पसंद नहीं करते। तो अब कारणों के ऊपर चर्चा करेंगे। हमें ये मालूम है कि एक चीज है और उसका निदान हमें करना है, लेकिन कैसे करना है उससे पहले ये भी पता होना चाहिए कि किन कारणों के ऊपर हमें काम करना है। जैसे डॉक्टर जब दवाई देते हैं तो हमसे पूछते हैं कि लक्षण क्या हैं आपके रोग के, लक्षणों के बारे में चर्चा करते हैं। बुखार कब आ रहा है, बहुत तेज आ रहा है, बॉडी में रैशेस तो नहीं हो रहे हैं, उसके हिसाब से फिर उसका इलाज डिसाइड किया जाता है रुग्ण शरीर का। तो जातिवाद जो है वो उसी तरीके से एक बीमार शरीर आप उसको समझिए और उसका इलाज करने के लिए पहले सही लक्षणों का पता होना चाहिए। और इसका एकमात्र उत्तर यही है कि हिंदू जिन सिद्धांतों और विश्वासों को पवित्र समझते हैं उनसे सम्मिलित भोज तथा सम्मिलित विवाह का कोई सामंजस्य नहीं बैठता। जातिवाद ईंट गारे की कोई दीवार या कांटेदार तारों की घेराबंदी नहीं है जो लोगों को आपस में मिलने से रोकती हो और जिसको गिरा देने से बाधा दूर हो जाएगी। ये तो एक धारणा अर्थात मानसिक स्थिति है। अतः जातिवाद की समाप्ति का अभिप्राय किसी भौतिक पदार्थ का अस्तित्व मिटाना नहीं, वरन धारणा अर्थात भावनात्मक परिवर्तन से है। तो माइंडसेट से है इसका कंसर्न। सीधी सी बात है, यदि आप अपनी सोच में कोई बदलाव नहीं लाते तो कोई भी बदलाव संभव ही नहीं है। किसी भी चीज को बदलने से पहले अपनी सोच में बदलाव लाना बहुत जरूरी होता है।
जातिवाद बुरा कहा जाता है। कुछ लोग यहां तक कहने को तैयार हैं कि जातिवाद ऐसे जहर को जन्म देता है जो मानवता के लिए घातक है, परंतु यह भी नहीं कहा जा सकता कि हिंदू जातिवाद इसलिए मानते हैं क्योंकि वे मानवता के शत्रु हैं अथवा उनका दिमाग खराब है। तो अब बहुत व्यंग्यात्मक शैली में भी वे बात कर रहे हैं अपनी बात को समझाने के लिए। वे तो इसे कट्टर धार्मिक होने के नाते मानते हैं। इस प्रकार जातिवाद मानने के लिए हिंदू नहीं, उनका धर्म दोषी है जिसने जातिवाद के जहर को जन्म दिया है। यदि यह बात सही है तो आपको जातिवाद के अनुयायियों से न उलझकर हिंदू शास्त्रों का विरोध करना चाहिए, क्योंकि उसी से जातीयता धर्म की शिक्षा दी जाती है। अतः सम्मिलित भोज व विवाह के लिए हिंदुओं का मजाक उड़ाना या उनकी आलोचना करना निरर्थक तथा उद्देश्य पूर्ति की दृष्टि से अनावश्यक है। इसी का सही उपाय तो यह है कि शास्त्रों की पवित्रता की भावना समाप्त कर दी जाए। लोगों के विश्वासों और विचारों को दूषित करने करते रहने के लिए यदि शास्त्र मौजूद रहे तो आप सफलता की आशा कैसे कर सकते हैं? शास्त्रों की मान्यता व उनके नियमों के प्रति श्रद्धा भाव के यथावत रहने रहते यदि आप हिंदुओं की आलोचना करते हैं तो उनके विचार दकियानूसी और अमानवीय हैं और इन्हें छोड़ने के लिए आंदोलन करते हैं तो ये सरासर ज्यादती होगी। तो बहुत अच्छे से डॉक्टर अंबेडकर ने अपनी सभी बातों को सामने रखा है हमारे के जो एक विचारधारा है, जैसा कि मैंने बोला सोच, ये सोच कहां से आ रही है? हिंदू लोग जो है कट्टर हैं अपने धर्म के प्रति और ये धर्म ही उन्हें सब कुछ गलत तरीके से सिखा रहा है। डॉक्टर अंबेडकर ने जाति के विनाश में कई बार कहा है कि हिंदू धर्म जो है वो गलत आदर्शों के ऊपर टिका हुआ है और वे गलत आदर्श शास्त्रों और वेदों से आ रहे हैं, इसीलिए उनका ध्वस्त होना बहुत जरूरी है, उनकी मान्यता को खारिज करना बहुत जरूरी है। अछूतोद्धार आंदोलन में लगे महात्मा गांधी जैसे व्यक्ति भी संभवतः यह नहीं अनुभव कर पाए और कि हिंदुओं के व्यवहार शास्त्रों द्वारा उनके मस्तिष्क पर छोड़ी गई छाप का परिणाम होते हैं और जब तक शास्त्रों से उनकी आस्था समाप्त नहीं होती उनका व्यवहार कदापि नहीं बदल सकता है। ऐसी स्थिति में यदि समाज सुधारकों के प्रयत्न सफल नहीं होते तो इसमें कोई आश्चर्य की बात नहीं, और मुझे तो ऐसा लगता है कि आपके प्रयत्नों की भी वही गति होनी है जो अछूतोद्धार कार्यकर्ताओं की हुई, क्योंकि अंतरजातीय विवाह का प्रचार व आंदोलन हिंदुओं के गले में जबरदस्ती कड़वी दवा उड़ेलने के समान है। तो काफी व्यंग्यात्मक शैली में बात कर रहे हैं कि महात्मा गांधी जो हैं उनका भी ध्यान इस ओर कभी नहीं गया। वे अछूतोद्धार तो करना चाहते हैं मगर वेदों और शास्त्रों की मान्यता भी रखना चाहते हैं, जो पॉसिबल नहीं है।
परंतु यदि आप स्त्रियों व पुरुषों को शास्त्रों की गुलामी से मुक्ति दिला सकें और उनके दिमाग से शास्त्रों का दूषित प्रभाव हटा सकें तो आप देखेंगे कि लोग बिना आपके कहे भी अंतरजातीय भोज व अंतरजातीय विवाह सहर्ष अंगीकार कर लेंगे। तो उससे पहले भी जाति के विनाश में उन्होंने ऐसी बहुत सारी बातें करी हैं कि क्यों इतने सारे धर्म के खिलाफ आंदोलन हुए हैं, मतलब अछूतोद्धार के आंदोलन हुए हैं, लेकिन किसी भी समाज सुधारक को कभी सफलता क्यों नहीं मिली। उसके उदाहरणों उसके कारणों की चर्चा यहाँ पर वे कर रहे हैं कि किसी ने भी जो है वो धर्म की सत्ता को, शास्त्रों और वेदों की सत्ता को चुनौती नहीं दी, वे सिर्फ आडंबरों पर ही चोट करते रहे, जबकि चोट करनी चाहिए उन चीजों पर जहां से ये आडंबर आते हैं। कुछ लोग शास्त्रों के नवीन अर्थ करने का प्रयास करते हैं, उनका समर्थन करते हैं। उनका कहना है कि शास्त्रों को गलत समझा गया है, उनका यह अर्थ नहीं है। गोल गोल बातें करते हैं। जो लोग समझ बैठे हैं इस प्रकार के शब्दजाल से कोई लाभ नहीं होने वाला, क्योंकि जनता के मस्तिष्क में शास्त्रों का जो अर्थ बैठ चुका है, महत्व उसी का है। उसके आगे आपकी नई व्याख्या बेकार है। ऐसी दशा में आपको भी यही वही मार्ग अपनाना चाहिए जो गौतम बुद्ध ने अपनाया और जो मार्ग गुरु नानक देव ने अपनाया। गुरु नानक और गौतम बुद्ध की भांति आपको चाहिए कि आप शास्त्रों का बहिष्कार ही नहीं, उनके प्रभुत्व और महत्व को भी अस्वीकार कर दें। आप में ये साहस होना चाहिए कि आप हिंदुओं को स्पष्ट बता सकें कि उनकी एकमात्र कमजोरी उनका धर्म है। हाँ, ये धर्म ही है जिसने उनके मस्तिष्क और जाति प्रथा को एक पवित्र परंपरा के रूप में प्रतिष्ठित कर रखा है। क्या आप यह साहस दिखा सकेंगे? बहुत सारे लोगों को हो सकता है बहुत सारी जो प्रचलित मान्यताएं हैं पसंद ना आती हों, लेकिन बोलने से हिचकते हैं। हम लेखों में पहले भी पढ़ चुके हैं, संतराम बीर जी ने भी इस बात को रखा था कि लोग सबसे ज्यादा जिस चीज से डरते हैं वो ये है कि लोग क्या कहेंगे। लोगों की बड़ी परवाह होती है लीक से हटकर चलने वालों के लिए। बहुत से लोग लीक से हटकर चलना चाहते हैं, बहुत से लोगों को खामियां नजर आती हैं हिंदू धर्म में, धर्म ग्रंथों में, लेकिन वो बोल नहीं पाते इसी डर से कि आखिर लोग क्या कहेंगे। अगला टॉपिक है, क्या जाति प्रथा का उन्मूलन संभव है? आइए अब आपकी सफलता का आंकलन करें। सामाजिक सुधार कई प्रकार के होते हैं। इसका एक प्रकार ऐसा होता है जिसका संबंध धार्मिक भावनाओं से ना होकर सार्वजनिक समस्याओं से होता है। और अब इसे बहुत ध्यान से सुनिएगा और मैं आपको बहुत आसानी से इसे कंटेम्प्रेरी इशू से कनेक्ट करके बताऊंगी, आप फटाफट समझ जाएंगे।
जबकि कुछ सुधार अनिवार्य रूप से धार्मिक भावनाओं अथवा धर्म विशेष की समस्याओं से जुड़े रहते हैं। ऐसे सुधारों के पुनः दो उपभेद होते हैं। प्रथमतः कुछ सुधार अपनी धार्मिक मान्यताओं के ढांचे के अंतर्गत ही किए जाते हैं और इनके अंतर समर्थक अपने तथाकथित सुधारों के आधार पर ऐसे लोगों से जो विधर्मी हो चुके हैं पुनः अपना मूल धर्म अंगीकार करने का आग्रह करते हैं। तो ये पहला सुधार है, एक्सप्लेन थोड़ी देर में करती हूँ। इस श्रेणी का दूसरा उपभेद उन सुधारों का होता है जिनका धर्म विशेष के सिद्धांतों से छत्तीस का नाता होता है। इनके समर्थक लोगों को अपने धार्मिक सिद्धांतों की अवहेलना करने तथा विपरीत आचरण करने के लिए प्रेरित करते हैं। तो दो तरह के धार्मिक सुधारों की बात यहाँ डॉक्टर अंबेडकर कर रहे हैं। सबसे पहला तो वो इसे आप जो है वो धर्मांतरण और घर वापसी के प्रकरण से समझिए, जो पांच अक्टूबर दो हज़ार बाईस को हुआ। धर्मांतरण काफी सारे लोगों ने किया। उसके बाद फटाफट बीजेपी नेताओं के बयान आते हैं कि हमारे भाई बंधु जो हैं वो हमसे नाराज होकर किसी दूसरे धर्म में चले गए हैं, तो उनकी घर वापसी होगी। तो ये तो हुआ पहले किस्म का सुधार कि घर वापसी करा लो। और दूसरे किस्म का सुधार क्या हुआ, उसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल तो खुद डॉक्टर अंबेडकर थे, जो बार बार शास्त्रों और वेदों की और धर्म की सत्ता को चुनौती देते हैं। जो भी आचरण उसमें कहा गया उसके विपरीत उन्होंने आचरण किया। जैसे कि अछूतों को पढ़ने लिखने का अधिकार नहीं, और डॉक्टर अंबेडकर ने बहुत पढ़ाई करी। सत्ता को चुनौती नहीं दे सकते, अपने दिमाग को अप्लाई करके आप सोच विचार नहीं कर सकते, और डॉक्टर अंबेडकर किसी भी बात को कहने करने से पहले वैज्ञानिक विश्लेषण उसका जरूर करते थे। तो ये दो तरह के सुधार और दो तरह के एग्जाम्पल मैंने आपके सामने रख दी है। उम्मीद है आपको ये समझ में आ गया होगा। जाति प्रथा का विनाश इन सब से भिन्न एक तीसरे ही प्रकार का सुधार है, क्योंकि जातियां ऐसे धार्मिक विश्वास का प्रतिफल है जिन्हें शास्त्रीय मान्यता प्राप्त है, और शास्त्र चूंकि अलौकिक प्रतिभा संपन्न ईश्वरीय प्रेरणा वाले संतों तथा ऋषियों के द्वारा प्रणीत माने गए हैं, अतः उनके आदेशों की अवहेलना महापातक के समान है। अतएव हिंदुओं से जाति प्रथा छोड़ने के लिए कहना उनसे अपना धर्म त्यागने तथा महापातक करने के लिए कहने के समान है। उपयुक्त प्रथम दो प्रकार के सुधार तो स्पष्टतः सरल है, परंतु ये तीसरे प्रकार का सुधार अत्यंत दुष्कर ही नहीं, लगभग असंभव है। हिंदू अपनी सामाजिक व्यवस्था को पुनीत समझते हैं और जातियां ईश्वरीय विधान का अंग मानी जाती हैं। अतः आपको जातियों के साथ जुड़ी पवित्रता तथा ईश्वरीय विधान की भावना को समाप्त करना है।
इस निमित्त अनंत आपको शास्त्रों व वेदों की प्रामाणिकता एवं मान्यता समाप्त करनी आवश्यक होगी। तो तीसरे प्रकार का सुधार वे बता रहे हैं, जिसमें ये बात फैलाई गई है ब्राह्मणों द्वारा कि जातियां जो हैं वो धर्म से रिलेटेड हैं। हमारे धर्म में ऐसी मान्यता प्राप्त है कि जाति व्यवस्था जो है वो बहुत अच्छी है। तो ये सबसे मुश्किल काम है लोगों को समझाना कि धार्मिक जो संबंध है जातियों का, धर्म से जातियों का, वो है ही नहीं। तो यहां पर आज का हम एपिसोड विराम देते हैं। अगले एपिसोड में हम इस लेख को पूरा पढ़ लेंगे। मुझे आज्ञा दीजिए और AmbedkarNama को Like, Share, Subscribe करते रहिए और इन वीडियोस को भी ज्यादा से ज्यादा स्प्रेड करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे बताते भी रहिएगा समय समय पर कि आपको कैसे लग रहे हैं। मिलते हैं अगले एपिसोड में। धन्यवाद।